Hi friends, आज बात करने वाला दोस्तों थ्री बी एच के की प्रॉपर्टी है। ये थ्री बी एच के के साथ में दो बड़ा बड़ा टेरेस है। इसमें बहुत ही लग्जरियस प्रॉपर्टी है। रेयरली इतना बड़ा थ्री बी एच के बनता है। आज इसी के बारे में पूरा डिटेल देने वाला हूँ दोस्तों। ये इसका एंट्री गेट है और पाँच से छः साल हुआ है बिल्डिंग का। प्रोजेक्ट का नाम Solitaire Heights है और इस पूरे वीडियो में बने रहिए। मैं Vikas Barnwal, property dealer and channel partner, Mira Road Mumbai से एक बार फिर से स्वागत है हमारे इस प्रॉपर्टी प्लाजा चैनल में। ये इसका एंट्रेंस लॉबी है जो चौदह माले का टावर है और इसमें एक स्टिल्ट कवर्ड पार्किंग भी है फ्लैट के साथ, वो मैं बाद में दिखाऊंगा। पहले मैं आपको इसका एंट्रेंस लॉबी, बिल्डिंग की सी सी, ओ सी, बी एम सी वाटर वगैरह सारा टाइटल क्लियर है। बी एम सी वाटर इसमें आ चुका है। दो हाई स्पीड लिफ्ट दिया हुआ है और बहुत ही बढ़िया अच्छे क्वालिटी में काम किया है सॉलिटेयर बिल्डर ने इसमें। इसका स्टेयरकेस है और चारों तरफ बिल्डिंग के पार्किंग एरिया है, वो भी मैं पूरा दिखाऊंगा। इस पूरे वीडियो में बने रहिए दोस्तों। अभी मैं पहले आपको ये इसका पैसेज है और पहले मैं आपको थ्री बी एच के फ्लैट दिखा देता हूँ, बाद में मैं आपको पार्किंग स्पेस का दिखाऊंगा। ये इसका एंट्री है, एंट्री पे सूर्य का जगह है। इसके आगे इसका डाइनिंग लिविंग एरिया काफ़ी स्पेसियस है। सत्रह सौ पचास स्क्वायर फुट का इसका सुपर बिल्डअप एरिया है और पंद्रह सौ पच्चीस इसका कारपेट एरिया है। ये आप देख सकते हैं, ह्यूज स्पेस है इसका। ये इसका लिविंग का और ये इसका डाइनिंग एरिया है। ग्राउंड फ्लोर पार्किंग है, सेकंड फ्लोर पे फ्लैट है। हॉल के साथ ये बड़ा टेरेस जॉइन है, पंद्रह बाई दस का, डेढ़ सौ स्क्वायर फुट का टेरेस इसके लिविंग के साथ में है, लिविंग हॉल के साथ है। आगे हम किचन में देखेंगे। किचन में एक बड़ा सा स्पेस टेरेस कवर किया हुआ है जो साढ़े तीन सौ चार सौ स्क्वायर फुट का है। तो इनको ज़रूरत नहीं थी इसलिए इन्होंने बेडरूम नहीं बनाया। आप चाहे तो बना सकते हैं बेडरूम उसमें। ये इसका विंडो के साइड से मैं आपको पूरे हॉल का व्यू दिखा रहा हूँ। इसका डाइनिंग स्पेस है। अभी हम डाइनिंग की तरफ से किचन में एंटर करेंगे। ये इसका पूरा किचन एरिया है और किचन के अंदर से एक स्पेस है बाहर जाने के लिए टेरेस के तरफ। टेरेस साढ़े तीन सौ स्क्वायर फुट इसका टेरेस है, साढ़े तीन सौ से चार सौ स्क्वायर फुट कारपेट। ये वीडियो में आप देख रहे हैं बट रियल में ये काफ़ी स्पेसियस है और ऊपर से इन्होंने कवर कर लिया है ताकि इंटरनली यूज़ कर सकें। पहले ये ओपन था, अब ये कवर टेरेस के हिसाब से यूज़ कर रहे हैं ये।
Mithalal Jain bungalow golden nest phase fourteen में आता है ये। जस्ट इस पूरे लोकेलिटी में पूरा हिंदू लोकेलिटी है, यहाँ पे ज़्यादातर हिंदू लोकेलिटी है इस पूरे प्रोजेक्ट में, इवन इस पूरे एरिए में। धीरे धीरे ये पूरा फ्लैट का वीडियो मैं आपको दिखाता हूँ, फिर जाके आप डिसीजन ले सकें कि कैसे इसको परचेस करना है, किस टाइप का फ्लैट है। ये फर्स्ट इसका कॉमन वॉशरूम है जो हम अभी थोड़ी देर में देखेंगे। ये इसका ऊपर वाटर टैंक स्पेस है, एक्स्ट्रा लगेज स्पेस है। ये इसका कॉमन वॉशरूम है जो काफ़ी स्पेसियस प्रॉपर स्क्वायर में बना हुआ है। यहाँ पे आप इंडियन से वेस्टर्न टॉयलेट भी बना सकते हैं। बिल्डर ने इसमें इंडियन टॉयलेट बनाया है। इस फ्लैट का जो रेंटल इनकम है वो thirty to thirty five thousand rental income है। पहले रेंट पे दिया हुआ था तो पैंतीस हज़ार रुपये इसका रेंट आ रहा था। आप भी परचेस करेंगे, अगर आपको इन्वेस्टमेंट पर्पज़ से परचेस करना है तो आपको भी थर्टी फाइव थाउजेंड का रेंट इनकम आएगा। ये इसका बेडरूम का वॉशरूम है जिसमें टॉयलेट वॉशरूम बस कॉमन है। और बेडरूम भी इसके काफ़ी स्पेसियस है because छः साल सात साल पहले जो कंस्ट्रक्शन होता था उसमें काफ़ी स्पेसियस सभी चीज़ें बनती थी। अभी तो रेरा के थ्रू थोड़ा कुछ कॉम्पैक्ट हो गया है। ये इसका वार्डरोब स्पेस है और ऊपर भी लॉफ्ट दिया हुआ है और इसकी बालकनी है। सारे बेडरूम्स में बालकनी भी काफ़ी स्पेसियस है। अभी हम इसका फर्स्ट बेडरूम देखे हैं, सेकंड बेडरूम, थर्ड बेडरूम, तीनों बेडरूम देखेंगे इसका। चौदह माले का टावर है ये, फोर्टीन स्टोरी टावर है। ये दूसरे बेडरूम का वॉशरूम है। Three B H K flat है, तीन इसमें वॉशरूम है, दो टेरेस है और तीन बालकनी है इसकी। इसमें भी ये वार्डरोब स्पेस दिया हुआ है, प्लस बड़े बालकनी है इसका। मैं आपको पूरे बेडरूम के चारों साइड का वॉल और कंस्ट्रक्शन सब दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। इस फ्लैट में कहीं से कोई भी लीकेज वगैरह नहीं है। इस फ्लैट की प्राइजिंग की बात करूँ तो one crore forty five lakh, one point forty forty five C R इसका प्राइस है और स्लाइट नेगोशिएबल भी है। आप आइए तो जो भी बैठ के जैसा आपका पेमेंट टर्म्स होगा वैसा बात करेंगे। दो से तीन लाख रुपए नेगोशिएबल है ये। यहाँ पे एक बड़ा टेरेस है, उसमें एक बेडरूम भी आप बना सकते हैं। थ्री बी एच के से फोर बी एच के में इसको आप कन्वर्ट भी कर सकते हैं। ये इसका कॉमन बेडरूम है, गेस्ट बेडरूम है ये, या किड्स बेडरूम भी आप बना सकते हैं। इसमें भी बड़ी बालकनी दी हुई है।
अभी हम फिर से हॉल में जा रहे हैं, लिविंग डाइनिंग एरिया देख रहे हैं। उसके बाद फिर हम बाहर का देखेंगे पार्किंग स्पेस कैसा है। इसका हॉल का टेरेस है। वहीं फ्लैट के बाहर देखते हैं, ये पूरा पैसेज है इसका। दो हाई स्पीड लिफ्ट लगी है इसमें। ये इसका स्टेयरकेस है। पहले के कंस्ट्रक्शन के हिसाब से स्टेयरकेस काफ़ी ब्रॉड बनता था। अभी तो दो स्टेयरकेस होने के कारण स्टेयरकेस लोग छोटा कर देते हैं। पहले के हिसाब से काफ़ी ब्रॉड और बढ़िया बनाते थे बिल्डर। अब इसका पार्किंग एरिया देखते हैं। टू व्हीलर फोर व्हीलर के लिए काफ़ी स्पेस है इसमें पार्किंग के लिए। ओपन पार्किंग भी है और कवर्ड पार्किंग भी है। फ्लैट के साथ में एक पार्किंग अलॉटेड है। बाकी अगर आपके पास एक्स्ट्रा कार और बाइक हो तो उसके लिए भी यहाँ पे अरेंजमेंट है। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों। फिर से आऊँगा मैं एक नया वीडियो लेके नए प्रोजेक्ट के साथ। तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।